Hello friend, welcome to channel knowledge of pharmacy. तो डी फॉर्म फर्स्ट ईयर का एक टॉपिक जो कि Biochemistry and Clinical Pathology का है, introduction to the pathology of blood and urine. तो इसमें हमें पढ़ना है कि पैथोलॉजी यानी कि ब्लड और यूरिन का पैथोलॉजी पढ़ना है कि कौन-कौन सी हमें डिजीज होती है, इनकी डिफिशेंसी से, इनके लेवल के अबनॉर्मेलिटी से यानी घटने या बढ़ने से कौन-कौन से डिजीज कॉज होती है, यही सब हमें पढ़ना है और यही हमारे सिलेबस में है। तो introduction to pathology of blood and urine. तो सबसे पहले हम इसमें ब्लड को इस लेक्चर में कवर करते हैं। तो ब्लड क्या है, ब्लड के बारे में हम एनाटॉमी में पढ़ते हुए आ रहे हैं। ब्लड क्या है, ब्लड एक specific connective tissue, it is a fluid in the nature. आप पढ़ते हुए आ रहे हैं, आप लिख सकते हैं ये क्या करता है, ये, ये हमारा इसका फंक्शन क्या है ब्लड का। तो पहले बात ब्लड जो है ये हमारी बॉडी में आप लिख सकते हैं सिक्स लीटर, और बॉडी ब्लड का पीएच जो होता है ये सिक्स लीटर पाया जाता है, इसका पीएच सेवन पॉइंट फोर होता है और इसकी ग्रेविटी जो होती है one point zero five five होता है। ठीक, अब फंक्शन, इसके फंक्शन भी आप अपने मन से लिख सकते हैं क्योंकि जो है ये ट्रांसपोर्ट, ये ट्रांसपोर्ट का काम करता है ऑक्सीजन और न्यूट्रिशन को इंपोर्ट या क्या कहते हैं <clears throat> इधर से उधर पहुंचाने में, आप सिंपल सा लिख सकते हैं। ठीक, और दूसरा ये, ये बेस्ट प्रोडक्ट को ऑक्सीजन से जो है एक्सक्रीट आउट कर, करता है। ठीक, ये क्या करता है, ट्रांसपोर्ट का काम करता है, ऑक्सीजन को न्यूट्रिशन को पहुंचाने का काम करता है, ट्रांसपोर्ट का काम करता है best product of oxygen in excretion से। ठीक, और ये क्या करता है, कैरी करता है हार्मोन को, एंडोक्राइन ग्लैंड को और वेरियस टिश्यू को। ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं। ठीक, और ये जो है आप clotting of blood protect against haemorrhage, ये क्या करता है, जब हमें कोई चोट लगती है तो ये प्रोटेक्ट, प्रोटेक्टिव का काम करता है हेमोराइज के दौरान। ये सब आप लिख सकते हैं। तो ब्लड को, ब्लड में क्या पाया जाता है, एक प्लाज्मा पाया जाता है और एक सेलुलर एलिमेंट। तो प्लाज्मा क्या होता है, ये भी एक कंपोनेंट ऑफ ब्लड में क्या होता है, एक फ्लूइड होता है। क्या होता है ये जो है सेलुलर एलिमेंट प्लाज्मा पचपन परसेंट ब्लड में पाया जाता है। आप ये जो है एनाटॉमी में पढ़ते हुए आए हैं, ऐसे आप लिख लीजिएगा। तो सेलुलर एलिमेंट की बात करें तो सेलुलर एलिमेंट में क्या-क्या पाए जाते हैं, एक तो रेड ब्लड सेल, एरिथ्रोसाइट और दूसरा वाइट ब्लड सेल ल्यूकोसाइट और तीसरा प्लेटलेट यानी थ्रम्बोसाइट्स। तो इन तीनों के बारे में भी रेड ब्लड सेल क्या होते हैं ये जो है आप लिख लीजिएगा। ये जो है एरिथ्रोसाइट में क्या होता है, सेलुलर ये बेरी क्या कहते हैं सेवन पॉइंट फाइव माइक्रोन, ये सब डायमीटर इनका होता है, ये सब सब अपने मन से आप लिख लीजिएगा, ठीक, क्योंकि इतना टाइम नहीं होता है। तो इसकी डिजीज हमें क्या पढ़ना है, इसमें बेसिकली हमें रट के लिखना है। अगर इतना आप ये रट लेते हैं, क्योंकि पास होने के लिए ये कोई नहीं देखता कि आप प्रेजेंट माइंड क्या है आपका, आप ये देखते हैं कि इसमें जो है आप जो है क्या कॉपी पे लिख के आए हैं, ठीक। तो एरिथ्रोसाइट की डिजीज जो है पॉलीसाइट पॉलीसाइटोथीमिया, आयरन डिफिशिएंसी एनीमिया और megaloblastic anaemia, sickle sickle cell anaemia और हीमोलाइटिक्स एनीमिया और <clears throat> thalassaemia, ये जो है ब्लड के जो है क्या है डिजीज है, ठीक। और आरबी क्या कहते हैं आरबीसी के डिजीज हैं, यानी रेड ब्लड सेल के डिजीज हैं। और दूसरा डिजीज जो हमें पढ़ना है ल्यूकोसाइट डिजीज। ल्यूकोसाइट डिजीज क्या है, वाइट ब्लड सेल के डिजीज, जैसे ल्यूको ल्यूकोसाइटोसिस और ल्यूकोपीनिया, ल्यूकीमिया और यूसेनो इस्नोफिलिया, ये डिजीज कौन से हैं, ल्यूकोसाइटोसिस के। और तीसरा क्या है, प्लेटलेट। प्लेटलेट यानी थ्रम्बोसाइ थ्रम्बोसाइट्स, तो इसके डिजीज और डिसऑर्डर, तो इसमें thrombocytosis, idiop idiopathic thrombocytopenia, thrombocytopenia, idiopathic thrombocytopenic purpura, ये आपको रटना होगा और इसी से आप पास आउट हो सकते हैं। और ब्लड में एलिमेंट का नॉर्मल वैल्यू क्या है, ठीक, ब्लड के एलिमेंट का नॉर्मल वैल्यू को हम, तो फिर वैल्यू को हम देखते हैं ब्लड एलिमेंट और नॉर्मल वैल्यू और एवरेज वैल्यू। तो रेड ब्लड सेल का वैल्यू क्या है, नॉर्मल वैल्यू 4.5 टू 5.5 मिलियन, ठीक, और या फाइव, अब एवरेज वैल्यू में आप लिख सकते हैं 5 मिलियन। और वाइट ब्लड सेल का 600 टू 1000 नॉर्मल वैल्यू है, और आप अगर एवरेज वैल्यू लिखना चाहें तो 800 लिख सकते हैं। और <clears throat> granulocytes जो है इसका जो है सिक्स सिक्सटीन टू सेवनटीन है, और आप वो चाहें एवरेज वैल्यू तो सिक्सटीन परसेंट आप लिख सकते हैं। इस्नोफिल्स का one two one two two percent, ठीक, और अ, अगर एवरेज वैल्यू तो वन परसेंट आप लिख सकते हैं, ठीक। बाइसोफिल्स का zero point five to टू परसेंट, अगर आप एवरेज वैल्यू चाहें तो वन परसेंट लिख सकते हैं। और <clears throat> lymphocyte large and small twenty to thirty percent, आप इसमें अगर एवरेज वैल्यू तो ट्वेंटी फाइव परसेंट लिख सकते हैं। और मोनोसाइट फोर टू एट परसेंट, अगर एवरेज वैल्यू चाहें तो फाइव परसेंट लिख सकते हैं। प्लेटलेट की बात करें तो टू, टू लाख टू फाइव लाख, अगर आप चाहें तो थ्री पॉइंट फाइव लाख लिख सकते हैं। ओके थैंक्स, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।